बड़ी खबर फिरोजाबाद से है जहां पार टूनला तैसील में होने वाली किसान पंचात नगला बीच नहर मुवाली भारती किसान यूनिन भानू के टूनला तैसील अध्यक्ष शीलू सिकरवार द्वारा वारल वीडियो में किसानों को केती के लिए सिजाई और बिजली क सबस्या को लेकर क्या कुछ कहा जा रहा है सुनिये नवस्कार जय जवाज जय किसान साथियो मैं सीलू सिकरवार भारती किसान भानू टूनला तैसील अध्यक्ष 27 तारिक को होने वाले आंदोलन के लिए जो कि आंदोलन आपकी नहर जो नगला बीच होते हुए फिरोजाबाद के लिए जाती है और बिजली जो दो से तीन घंटे लाइट आ रही है उसके लिए हमने माननी आपके टूंडला के उप जिला अधकारी महोदे को एक ग्यापन अरेंज कराई जिसमें सिचाई विभाग के अधकारी बिजली विभाग के अधकारी भी मौझूद थी और कई अन्य सम्मानित किसान भाई भी मौझूद रही तो वहां बात हुई सवागार कच्छ में मीटिंग अरेज कराई थी तो मीटिंग के दोरान बार्ता के दोरान सिचाई विभाग एवं बिजली विभाग के अधकारी ने बहुत ज़्यादा हमें नहीं बता पाए वो और ना ही हमें उनकी बातों से लग रहा था कि वो सुधार कर पाएंगे क्योंकि एक्सियन कह देते हैं कि एसी साब करेंगे एसी साब कह देते हैं चीप साब करेंगे इसी प्रकार से नहर विभाक का है कि उपर से पानी नहीं आ रहा है कि नीचे से पानी नहीं जा रहा है इस तरीके की बातें रोश्टर की बात की तो रोश्टर के हिसाब से भी प ये एक लेटर भी जारी किया था एस्ट्यम साहब ने बैठक के संबंद में दो बज़े से बैठक हुई एकल उसके बाद भी अभी तक कोई निसकर्ष नहीं निकला है तो सभी किसानों से हाथ जूड़कर निवेधन है इस 27 तारिक को जादा से जादा संख्या में गाउं मवल पंचायत होने जा रही है उसमें ज्यादा से ज्यादा संख्या में आएं सिभजी का मंदिर है यहां पर और बावा ने आजेश किया है कि इस वार किसान पंचायत आरपार की होगी तो इसलिए सभी अधकारियों से लगातार बारता चल रही है उपर से भी बहुत फॉन आये हुए हैं लेकिन अभी तक कोई भी बात समस्या के समाधान तक नहीं पहुंची है इसलिए आप सभी से छेत्र के जितने भी इस वीडियो को देख रहे हैं जो मुझे सुन पा रहे हैं सभी से हाथ जोड करने वेधन है कि नहर और बिजली की समस्या प्रमुक समस्यां को लेक सत्ताइस तारिक को गाव मौबली सिव मंदिर पर भव्य पंचायत होने जा रही है जिसमें आप सभी सहवागता करें अब अपना सयोग जय जबान जय किसांद भारत माता कीज़े